Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक चैप्टर की शुरुआत की थी ऑलरेडी, जिसका नाम है chapter number 10, the expansion of Maratha power. तो आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आपको जस्ट मैं याद दिलाना चाहूंगा कि यार ये चैप्टर में हमने इसके पहले बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं, जैसे कि जो मराठा एम्पायर था, ठीक है ना, वो किस प्रकार एक्सपांड कर रहा था। जैसे हमने बताया था आपको कि शिवाजी महाराज के जाने के बाद संभाजी महाराज ने कैसा संभाला, फिर उनके जाने के बाद उनके पुत्र जिनका नाम था साहू महाराज, ठीक है ना, वो जो कब्जे में थे मुगल के, उनको रिलीज़ कर दिया गया। फिर वो महारानी ताराबाई के साथ उनका युद्ध हुआ, फिर अपने आप को उन्होंने स्वराज जो राज्याभिषेक कर दिया और अपने आप को राजा घोषित कर दिया। इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें हुई। फिर हमने देखा किस प्रकार से उन्होंने अपनी टीम बनाई, अपने सेना को खड़ा किया एंड अलग अलग जगह पे उन्होंने एक तरीके से अपने टेरिटरी को एस्टाब्लिश किया। तो ये सभी चीज़ हमने प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस कर लिया है और आज हम लोग देखेंगे, अगर नॉर्मली एक टॉपिक हमें जो पढ़ना है वो है कि किस प्रकार दोस्तों जो शाहू महाराज थे, उन्होंने आपको बताया था, मैंने आपको एक चीज़ कि बाजीराव जो थे उनको पेशवा घोषित किया था, ठीक है ना। जो पहले नॉर्मली <clears throat> उनके जो पिताजी थे जिनका नाम था बालाजी विश्वनाथ, वो पेशवा जब थे तो उनके जाने के बाद बा, बाजीराव वन को उन्होंने क्या कर दिया था, एक तरीके से पेशवा बना दिया था। अब पेशवा बनाने के बाद, ठीक है, क्या क्या उन्होंने चीज़ें किया, जैसे मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था कि उन्होंने निजाम को डिफीट किया, निजाम को हरा दिया था। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हुई, तो क्या हुई वो सब आज के इस वीडियो के थ्रू हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ये चैप्टर भी हम पूरी कोशिश करेंगे कि आज ही हमारा जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो जाए। तो वीडियो को एंड तक देख सकते हो। प्लेलिस्ट में पूरे बाकी के वीडियोस प्रेजेंट है, साइंस मैथ्स बाकी सब्जेक्ट्स कंप्लीट है, तो प्लीज़ वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, शुरुआत करेंगे आज। तो सबसे पहले जो टॉपिक हमें पढ़ना है दोस्तों है वो है मालवा का टॉपिक, यानी कि एक जगह का नाम है मालवा, जैसे आप जानते भी होंगे, बहुत सारे लोग सुने भी होंगे। तो मालवा एक जगह है जो कि आज के डेट में ये एमपी में आता है, यानी मध्य प्रदेश में ये बिलोंग करता है। मालवा जो जगह है मध्य प्रदेश में बिलोंग करता है। लेकिन एक टाइम था कि ये जो एमपी में जो मालवा जगह है ये पूरा का पूरा किसके अंडर में था, किसके कब्जे में था, मुगल एम्पायर के कब्जे में था। जो मुगल एम्पायर के कब्जे में था तो बाजीराव ने क्या किया, बाजीराव ने सोचा कि किस प्रकार ये इलाका हमारे कब्जे में आना चाहिए। तो बाजीराव ने मल्हार राव जो होलकर थे सूबेदार, ठीक है ना, मल्हार राव होलकर हो गए, और उसके साथ ही में रानोजी शिंदे एंड उड़जी पवार, इनको क्या कर दिया, भेज दिया, ताकि वो उधर से कब्जे में ले सके मालवा रीजन को और वहाँ की जो टेरिटरी है वहाँ पे अपना जो सूबेदारी है वो वहाँ पे एस्टाब्लिश कर सके। तो under the leadership of Chimaji Appa, ठीक है। तो चिमाजी अप्पा के लीडरशिप में किनको, मल्हारराव होलकर को, ठीक है, शिंदे को, एंड साथ ही में उन्होंने उदाजी पवार को भेज दिया गया। एंड वहां पे जाके उन्होंने क्या कर दिया, अपना अपना पोस्ट को स्ट्रेंथन किया और बहुत ही ज़्यादा मजबूती से वहां पे उन्होंने अपना इलाका को मजबूती से बांध दिया। तो ये था मालवा के बारे में। उसी प्रकार मालवा के बाद बुंदेलखंड की बारी आई, ठीक है। तो बुंदेलखंड एक ऐसा जगह है, ठीक है, जैसा कि आप जानते हो कि बुंदेलखंड एक ऐसा जगह था जो जनरली यूपी और एमपी के बॉर्डर के बीच में आता था, यूपी और एमपी के बीच में आता था, ठीक है। और वही अगर हम बात करें कि ये एक ऐसा जगह था जो जनरली अगेन मुगल्स के टेरिटरी में आता था, यानी कि यूपी और एमपी के टेरिटरी में था, लेकिन उसको जो कब्जा था वो किसके अंडर में था, वो मुगल्स के कब्जे में था, ठीक है। और इसका जो एरिया था लगभग झांसी के आसपास का एरिया था, जैसे कि आप जानते हो झांसी एक बहुत फेमस जगह है, तो झांसी के आसपास इसका एरिया था। और साथ ही में उस जगह के किनारे यानी झांसी, पन्ना और सागर, ये जगह को हम लोग तीनों को एक साथ कंसिडर करेंगे तो उस एरिया में था। और जो राजा थे, ठीक है ना, किंग छत्रसल, उन्होंने अपना ओन किंगडम, मतलब खुद का किंगडम एक तरीके से बोल सकते हैं, उन्होंने बुंदेलखंड में एस्टाब्लिश किया हुआ था। साथ ही में तो मुगल सूबेदार थे उस टाइम पे जिनका नाम था मोहम्मद खान बंगूश, ठीक है। उस टाइम पे जो मुगल के सरदार थे, क्या नाम था उनका, मोहम्मद खान बंगूश जो थे, उन्होंने क्या कर दिया था, इलाहाबाद के वो थे, तो उन्होंने अटैक कर दिया था बुंदेलखंड के ऊपर, ठीक है ना। किसने, एम्परर ने, मुगल जो सूबेदार थे, माफ करना, मुगल के जो सूबेदार थे मोहम्मद बंगूश, उन्होंने इलाहाबाद से वो बिलोंग करते थे, तो उन्होंने किसके ऊपर, बुंदेलखंड के ऊपर अटैक कर दिया। और अटैक करने के अटैक करने के बाद जो उधर के राजा थे, बुंदेलखंड के जो राजा थे जिनका नाम था छत्रसल, ठीक है ना, बुंदेलखंड के जो राजा थे जिनका नाम था छत्रसल, तो अब इनके ऊपर क्या हो गया, दबाव आ गया, क्योंकि यार उन्होंने डिफीट कर दिया था बुंदेलखंड को, अपने कब्जे में ले रखा था मुगल सूबेदार ने। तो ये छत्रसल ने क्या किया, अपील किया। किसको अपील किया, बाजीराव को अपील किया कि यार आप प्लीज़ मेरी मदद के लिए आ जाओ, ठीक है, नहीं तो यहाँ पे ये मुगल पूरा कब्जा जमा लेंगे। तो यहाँ पे बाजीराव को जब ये संदेश मिला तो बाजीराव ने अपना बड़ा आर्मी लेके वहाँ पे क्या करके बुंदेलखंड की तरफ चल दिए। तो बुंदेलखंड पे जाने के बाद उन्होंने बड़ी आसानी से बंगूश जो था, जो मुगल का सूबेदार था बंगूश, उनको हरा दिया, बहुत ही अच्छी तरीके से हरा दिया। हराने के बाद यहाँ पे क्या कर दिया उन्होंने, जो छत्रसल थे, यानी कि जो बुंदेलखंड के जो राजा थे, उन्होंने बंगू बंगूश को जब हरा दिया गया तो छत्रसल ने जो हमारे बाजीराव थे उनको बहुत सराहना, ठीक है ना, मतलब बहुत ही इज्जत दिया, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इज्जत दिया। क्यों? क्योंकि यार आपने मेरे दुश्मन को हटा दिया, बाजू कर दिया और कहीं ना कहीं हमें सेव कर दिया, तो हम बहुत ही ज़्यादा इज्जत देते हैं उस व्यक्ति को। तो वहाँ पे छत्रसल ने बाजीराव को बहुत ज़्यादा हॉनर दिया, इज्जत दिया और इसी तरीके से फिर मराठास ने अपनी वहाँ पे सुप्रीमेसी को एस्टाब्लिश कर दिया बुंदेलखंड के अंदर, ठीक है। तो बाजीराव ने क्या किया था, जो एम्परर थे, ठीक है ना, उधर के जो एम्परर थे, उन्होंने एक डिमांड किया था कि हमारा यहाँ पे सूबेदारी होनी चाहिए, यानी कि हमारा एक ऑफिस होना चाहिए, यहाँ पे सूबेदारी होना चाहिए मालवा के अंदर, ठीक है। तो बाद में जो एम्परर था, उधर का जो मुगल एम्परर था, उन्होंने इस चीज़ के लिए क्या कर दिया था, डिक्लाइन कर दिया था, यानी कि हम उसने सीधा सीधा मना कर दिया कि भाई इधर पे मराठास का ऑफिस नहीं बनेगा, मराठास का यहाँ पे जो सूबेदारी होता है वो नहीं बनेगा। तो ये सब चीज़ जब हुआ तो यहाँ पे बाजीराव जो थे कहाँ बढ़ गए, आगे बढ़ गए और उन्होंने दिल्ली की तरफ जाके धावा बोल दिया, ठीक है। तो दिल्ली में पहुंच गए 1737 के दौरान, ठीक है, 17वीं सदी में 1737 के दौरान, ठीक है, 1737 के दौरान वो वहाँ पे दिल्ली पहुंच गए और वहाँ पे जाके उन्होंने कब्जा करने की कोशिश की और मुगल्स इसको देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो गए और हैरान भी हो गए, सरप्राइज हो गए वो एक, एक तरीके से, ठीक है। फिर आया एक बैटल, एक लड़ाई हुई, कहाँ पे हुई, भोपाल में। तो उसका नाम है, टॉपिक का नाम है द बैटल ऑफ भोपाल, ठीक है, द बैटल ऑफ भोपाल। तो क्या हुआ था भोपाल के बैटल में, ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ध्यान से देख लेना। तो भोपाल जैसे कि आप जानते हो आज के डेट में भी एमपी में आता है, जो कि कैपिटल मानते हैं हम लोग, ठीक है, एमपी का। तो एम्परर जो थे उस टाइम पे जब बाजीराव जब दिल्ली पहुंच गए थे तो उनको बहुत ही आ, मतलब अजीब लग रहा था कि यार बाजीराव आ गए, अब कुछ होने वाला है, इस प्रकार का बहुत सारी चीज़ें हो रहा था। तो उन्होंने क्या किया, अब बाजीराव को रोकने के लिए किसको बुलाया, उन्होंने बुलाया निजाम को, ठीक है। तो ये जो एम्परर थे उधर के दिल्ली के, मुगल के एम्परर जो थे, उन्होंने सोचा कि यार अब हम जो है बाजीराव को रोकेंगे यहाँ पे। तो बाजीराव को रोकने के लिए, हराने के लिए, लड़ाई लड़ने के लिए उन्होंने निजाम को बुलाया, ठीक है, ताकि वो दिल्ली को बचा सके वहाँ पे। और निजाम जो है बहुत ही बड़ी सेना के साथ, अपने बहुत ही ह्यूज सेना के साथ वहाँ पे आया बाजीराव को हराने के लिए। लेकिन बाजीराव ने ही भोपाल में ही, ठीक है, भोपाल के मैदान में, भोपाल में ही निजाम को डिफीट कर दिया। क्या कर दिया, बाजीराव ने बड़ी आसानी से निजाम की सेना को हरा दिया, क्योंकि बाजीराव बहुत ही ब्रेव थे, बाजीराव की सेना बहुत मजबूत थी, उन्होंने उसको हरा दिया। और बाजीराव ने जब हरा दिया तो निजाम ने भी एग्री कर लिया कि हाँ भाई तुम्हारा ऑफिस मालवा में होना चाहिए और सूबेदारी तुम्हारे मालवा में होनी चाहिए और पूरा का पूरा हक है मराठा का बादशाह के ऊपर, ठीक है ना, बादशाह का ये जो पूरा सूबेदारी है वो आप ले लो, हमको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, क्योंकि वो हार मान चुके थे। तो इस प्रकार से ये सब चीज़ हो गई। तो कहीं ना कहीं ये भोपाल का जो बैटल था वो लड़ने के बाद कहीं ना कहीं क्या हो गया, सूबेदारी जो है वो मिल गई किसको, मालवा के अंदर हमारे मराठास को, ठीक है ना, बाजीराव के थ्रू। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब सीधा जाएंगे हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के, जिसका नाम है द डिफीट ऑफ पोर्तुगीज, ठीक है। पोर्तुगीज आप जानते ही हो क्या होते हैं, ठीक है। अब पोर्तुगीज की अगर हम बात करें, क्या होते हैं पोर्तुगीज, जैसे कि आप जानते हो कि एक टाइम था कि हमारा जो गोवा का जो रीजन था, या फिर आप बोलो इस साइड का जो कोंकण का रीजन था, कोस्टल लाइन जिसको हम लोग बोलते हैं, आज के डेट में वसई वगैरह उस रीजन में आते हैं, ठीक है ना। अगर आप मुंबई से बिलोंग करते हो तो आपको पता होगा वसई करके एक जगह है, ठीक है, वहां पे वसई फोर्ट भी है। तो ये पूरा जो एरिया था ना, ये पोर्तुगीज लोगों के कब्जे में था, ठीक है, डच लोग, पोर्तुगीज लोग के कब्जे में था। तो यहाँ पे क्या हो गया कि वसई एंड थाने, खासकर ऐसा एरिया पूरा कोंकण जो कोस्ट इलाका था वो यहाँ पे पोर्तुगीज के कब्जे में था। तो पोर्तुगीज जो रूलर्स थे, जो शासक थे, जो एम्परर लोग थे पोर्तुगीज के वहाँ पे, उन्होंने एक तरीके से जब देखा कि पूरा का पूरा कब्जा उनका है, तो बाजीराव ने जब देखा ये सब चीज़ कि यार ये बहुत गलत चीज़ है, इसको हम लोग कुछ ना कुछ करेंगे, तो बाजीराव ने क्या किया, अपने भाई जिनका नाम था चिमाजी अप्पा, उनको भेजा ताकि पोर्तुगीज़ को वो हरा के और पोर्तुगीज़ के इलाकों को अपने कब्जे में ले सके। तो चिमाजी अप्पा ने यहाँ पे आराम से जाके थाने और वसई का जो रीजन था और साथ साथ में जो एडजेसेंट एरियाज थे वहाँ पे उसको अपने कब्जे में ले लिया। और 1739 में ठीक है, 1739 में देखो 1739 की बात चल रही है यहाँ पे। 1739 में क्या हो गया कि पूरा का पूरा उन्होंने क्या कर दिया, वसई फोर्ट, जो कि एक बहुत ही मजबूत फोर्ट था। आप जानते हो कि मैं खुद गया हूँ वहाँ पे, वसई फोर्ट बहुत ही सुंदर जगह है। अगर आप आसपास के बिलोंग करते हो मुंबई साइड में तो वसई फोर्ट जाके आना, बहुत ही खूबसूरत जगह है, ठीक है। तो वसई फोर्ट को पूरा अपने कब्जे में ले लिया, ठीक है। और ये जो फोर्ट था ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत था, और जो पोर्तुगीज़ थे नॉर्मली उस टाइम पर, ठीक है, तो पोर्तुगीज़ का जो आर्टिलरी, यानी कि हम लोग बोलते हैं ना जो आ, आ, हथियार का खाना जिसको हम लोग बोलते हैं, या फिर जो गोला बारूद, उनका बहुत मजबूत था, मतलब उनके पास भी काफ़ी ज़्यादा हथियार थे, बाकी सब चीज़ें थे, ठीक है। लेकिन इसके बावजूद भी चिमाजी अप्पा ने यहाँ पे लड़ाई लिया, लड़ाई लड़ा और पोर्तुगीज़ को हरा दिया, घुटने टेकने पे मजबूर कर लिया, और पोर्तुगीज़ की जो सेना थी, जो फोर्स थी, उन्होंने सरेंडर कर दिया। चिमाजी अप्पा की सेना के सामने पोर्तुगीज़ की सेना ने सरेंडर कर दिया कि हाँ भाई हम हार मान जाते हैं, आप सरेंडर कर, हम सरेंडर कर देते हैं। तो जो फोर्ट ऑफ वसई था और उसके जो आसपास के बड़े बड़े एरिया थे, ये पोर्तुगीज़ टेरिटरी में जो पहले बिलोंग करते थे, अब वो किसके कब्जे में आ गए थे, मराठास के कब्जे में आ गए थे, ठीक है। But last but not the least एक और टॉपिक है जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि यार हर एक इंसान का एक आखिरी पल आता है। तो सेम यहाँ पे जो बाजीराव थे, ठीक है, तो बाजीराव का भी एक आखिरी दिन आ गया था, जिसको, जिसका टॉपिक का नाम है दोस्तों डेथ ऑफ बाजीराव, ठीक है। तो बाजीराव जो वन थे, इनका कैसा डेथ हुआ, क्या हुआ, कब हुआ, ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बाजीराव की अगर बात करें तो एक ईरान के उस टाइम पे एम्परर थे जिनका नाम था नादिर शाह, ठीक है, ईरान के एम्परर नादिर शाह। तो Nadir Shah was the emperor of the Iran. तो उसने क्या कर दिया, इंडिया में घुसपैठ किया, मतलब इन्वेड किया, जैसे बाकी लोग मुगल्स लोग आए थे ना, बाबर आया था उस प्रकार, वैसे यहाँ पे इन्होंने क्या कर दिया, इन्वेड किया। तो उन्होंने जब शाहू महाराज का देखा, ठीक है ना, क्योंकि बाजीराव, देखो बाजीराव क्या थे, पेशवा थे, तो वो किसका ऑर्डर मानेंगे, शाहू महाराज का मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे मराठा के जो सबसे मेन एम्परर है वो कौन है, शाहू महाराज है। तो शाहू महाराज के नेतृत्व में, शाहू महाराज के जो ऑर्डर्स थे उसके हिसाब से जो बाजीराव थे उन्होंने नॉर्थ की तरफ चलना शुरू कर दिया, क्योंकि वो चाहते थे कि वो जो नादिर शाह आ रहा है उसका भी मुकाबला हम करें। तो नॉर्थ की तरफ उन्होंने बढ़ना शुरू किया और बहुत ज़्यादा अपनी बड़ी आर्मी से मुगल आर्मी को बहुत आसानी से क्या कर दिया, एक तरीके से वहां पे चले गए, ठीक है। बट यहाँ पे जो नादिर शाह जो आ रहा था वो ईरान का, वो क्या करने आ रहा था, मुगल्स का कुर्सी हथियाने के लिए आ रहा था, एम्परर का, दिल्ली को यहाँ पे हथियाने आ रहा था। लेकिन मुगल्स कहीं ना कहीं उस टाइम पे कमजोर थे, तो मुगल्स ने किसका सहारा लिया था, मराठास का, कि आप हमें डिफेंड करो, आप मुझे बचाओ। तो यहाँ पे जो बाजीराव थे उन्होंने क्या कर दिया, पूरा आर्मी लेके जो मुगल्स थे उनको डिफेंड करने के लिए चले गए थे। तो ये जब हुआ तो नादिर शाह ने देखा कि यार ये सब चीज़ हो रहा है और ये बाजीराव इतनी बड़ी आर्मी के साथ डिफेंड कर रहा है मुगल्स को, तो उन्होंने डिसाइड किया कि हम वापस लौट चलेंगे। तो उन्होंने क्या किया, वो पूरा का पूरा जो नादिर शाह बुरहानपुर उस टाइम पे पहुंचा था, तो नादिर शाह वापस से रिटर्न चला गया ईरान में। एंड उसके साथ ही में जब वो ईरान जा रहा था तो उस टाइम पे भी दिल्ली का कुछ बहुत सारा चीज़ वो लूट के चला गया था, ठीक है ना, उस टाइम पे वो लूट के चला गया था। और साथ ही में ये सब होने के बाद फिर एक एक टाइम आया 1740 में अप्रैल के दौरान, ठीक है ना, एक टाइम आया अप्रैल ठीक है, अप्रैल 1740, ठीक है, 1714 अप्रैल में एक टाइम आया दोस्तों जिसमें जो हमारे बाजीराव थे, ठीक है ना, बाजीराव थे, उन्होंने अपनी आखिरी सांसें गिनी, ठीक है, आखिरी सांसें गिनी। और एक जगह का नाम है रावरखेड़ी, ठीक है, एक जगह का नाम है रावरखेड़ी, ये आपको याद रखना है। रावरखेड़ी करके एक जगह है, ये कहाँ पे बिलोंग करता है? रावरखेड़ी एक नर्मदा किनारे, नर्मदा नदी आपको पता ही होगा, नर्मदा, तो नर्मदा नदी के किनारे, ठीक है ना, उनके बैंक बोलते हैं ना हम लोग, बैंक ऑफ द रिवर, तो उस किनारे, नदी किनारे इन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली और उनकी डेथ हो गई। तो बट बाजीराव की अगर हम बात करते हैं तो Bajirao was a very great fighter, ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा ब्रेव थे, फाइटर थे और बहुत ही ज़्यादा शासक अच्छे थे, वो रूलर भी अच्छे थे, जनरल रहे हैं बहुत अच्छे, ठीक है। और इन्होंने अपना पूरा का पूरा दबदबा नॉर्थ में, मतलब मराठास का महाराष्ट्र में तो था ही, दक्कन में था ही, लेकिन पूरा का पूरा नॉर्थ में भी उन्होंने अपना सुप्रीमेसी हासिल की थी और उन्होंने अपना नाम कमाया था अकेले के दम पे और मराठा पावर को एक अलग पहचान दी थी, ठीक है। तो यही सब चीज़ें था। और उसके बाद जैसे ही बाजीराव की डेथ हो गई 1714 में, उसके बाद जो बाकी जो उनके एसोसिएट्स थे, शिंदे थे, मल्हारराव होलकर थे, पवार थे, गायकवाड़ थे, ये सब भी धीरे धीरे और ज़्यादा पावर में आते गए एंड धीरे धीरे उन्होंने बहुत सारा कारनामे किए हैं और आगे जाके वो सब चीज़ हम डिस्कस करेंगे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है, ये जो चैप्टर है, ये होता है समाप्त। एंड उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छी तरीके से ये चीज़ समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर फिर दोस्तों इसी के साथ हम लोग समाप्त करेंगे और ये चैप्टर जो जिसका नाम है chapter number 10, the expansion of the Maratha power, ये हो गया टोटली 100% कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, हमारा जो टॉपिक है वो 100% कंप्लीट हो गया है। ऐसे ही और भी चैप्टर जो है हम लेकर आएंगे आपके लिए, जल्द से जल्दी कोशिश करेंगे। तो आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और प्यार दिखाते रहना। तो वीडियो आज का इधर ही समाप्त होता है। ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.